बीजेपी के पूर्व मंत्री और राष्ट्रीय प्रवक्ता शाहनवाज हुसैन ने विपक्षी दलों की Patna में होने वाली बैठक को लेकर कहा है कि यह सिर्फ एक फोटो अपॉर्चुनिटी है और इसके अलावा कुछ नहीं है। उन्होंने कहा, भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता एक महीने से सड़क पर पूरी ताकत से पार्टी का प्रचार प्रसार कर रहे हैं, 9 साल की उपलब्धि बता रहे हैं। वहीं विपक्ष की उपलब्धि कुछ नहीं है, एक ही उपलब्धि उनकी होती है, मोदी विरोध, उस पर वो इकट्ठे हो रहे हैं। ये नेता अलग हैं, इनकी नीति अलग है, इनका विचारधारा अलग है। यह सब अपने अपने राज्यों में एक दूसरे से लड़ते हैं। Patna में थोड़ी देर के लिए ये तलवार को म्यान में रखेंगे, फिर निकलकर आपस में लड़ेंगे। कोई हासिल होने वाला नहीं है। बिहार से ये खाली लौटने वाले हैं, कुछ व्यंजन अच्छे उनको जरूर मिलेंगे।
देखिए, Patna में होने वाली बैठक एक सिर्फ फोटो अपॉर्चुनिटी है, इसके अलावा कुछ नहीं है। जहां भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता एक महीने से सड़क पर पूरी ताकत से पार्टी का प्रचार प्रसार कर रहे हैं, 9 साल की उपलब्धि बता रहे हैं। विपक्ष की उपलब्धि कुछ नहीं है, एक ही उपलब्धि उनकी होती है, मोदी विरोध, उस पर वो इकट्ठे हो रहे हैं। ये नेता अलग हैं, इनकी नीति अलग है, इनकी विचारधारा अलग है। ये सब अपने अपने राज्य में एक दूसरे से लड़ते हैं। Patna में थोड़ी देर के लिए ये तलवार को म्यान में रखेंगे, फिर निकलकर आपस में लड़ेंगे। कोई हासिल होने वाला नहीं है। बिहार से ये लोग खाली लौटने वाले हैं। कुछ व्यंजन अच्छे उनको ज़रूर मिलेंगे। बिहार आ रहे हैं, नीतीश कुमार जी को उनका स्वागत करना चाहिए, उसके अलावा कुछ हासिल होने वाला नहीं।
Patna के गुलजारबाग स्टेशन रोड में बिहार Tailik Sahu Sabha का चुनावी सत्र 2022 से 2026 पर चर्चा हुई। इसमें मोरवा विधायक रणविजय साहू बिहार रैली साहू समाज के निर्माण अध्यक्ष को फिर से बिहार प्रदेश तैलिक समाज का अध्यक्ष बनाने के लिए गुलजारबाग महाराजगंज जिला व्यावसायिक संघ तेली समाज के लोग काफी संख्या में इकट्ठा हुए और रणविजय साहू को बिहार तेली साहू समाज का अध्यक्ष बनाने को लेकर बातचीत हुई। वहीं रणविजय साहू ने अपने समाज के पक्ष में बोला। उन्होंने कहा कि जिस हिसाब से भागीदारी होनी चाहिए वो आज तक नहीं मिली, लेकिन अब हम लोग जाग चुके हैं।
पूरे तेली समाज में किस लिए जुटा है, क्या
ये मुद्दा है कि हम लोग का 25 तारीख को दिन रविवार को चुनाव है बिहार Tailik Sahu Sabha का, गांधी मैदान ज्ञान भवन में, और उसी के उत्थान के लिए हम लोग बैठे हैं और वोटिंग होगा और लोगों से मतदाता मिलन समारोह है। हम लोग मतदाता से मिलने आए हैं और इसी के साथ हम लोग अपना आगे की ओर गतिविधि को बढ़ाएंगे।
पूरे बिहार से लोग आए।
पूरे बिहार से नहीं, अभी यहाँ पर जो उपस्थित हुए हैं, यहाँ महाराजगंज और गुलजारबाग और जल्ला व्यवसायिक संघ, तीनों व्यवसायिक संघ को हम लोग एक साथ मीटिंग बुलाए हैं, क्योंकि यहाँ पर तीन गंज है, महाराजगंज, गुलजारबाग, जल्ला व्यवसायिक संघ, तीनों गंज का एक साथ बैठक करके सभी लोग जुटान हुए हैं। और माननीय वर्तमान अभी अध्यक्ष हैं रणविजय साहू जी, भारी बहुमत से विजय कराएंगे बस, और इसी के लिए मैं बैठे हैं हम लोग और जीत सुनिश्चित है।
ठीक।
इसमें कोई, मेरा नाम विश्वनाथ कुमार, महाराजगंज खाद्यान्न व्यवसायिक संघ सक्रिय सदस्य।
क्या नाम आपका?
तेली समाज किसी का अब बधुआ मजदूर नहीं है। रणविजय साहू आपके सामने में एग्जाम्पल है कि रणविजय साहू भी टिकट प्राप्त किया किसी पार्टी से और मैं बिहार विधानसभा का सदस्य हुआ। तो रणविजय साहू साबित करता है कि राष्ट्रीय जनता दल हो या भाजपा हो या जदयू हो, कांग्रेस हो, हमारा समाज किसी का बधुआ मजदूर नहीं है। निश्चित रूप से हमारा समाज ने अब करवट लिया है और हमें भागीदारी की ओर आगे बढ़े।
ठीक।
लग रहा है कि लोकसभा चुनाव में आपकी भागीदारी सुनिश्चित होगी। अच्छे।
निश्चित तौर पे भागीदारी देना पड़ेगा। हम संगठन के माध्यम से ऐसी माहौल बनाएंगे, ऐसी शक्ति बनाएंगे तो राजनीतिक पार्टी को झुकना होगा और सीट देना होगा।
ठीक।